सद्गुरु, जब आप इतने बड़े प्रोजेक्ट्स करते हैं, एक तरह से सोशल मीडिया पर आपकी पहुँच कमाल की है, डिजिटल मीडिया पर आपके जैसा दूसरा और कोई नहीं है, तो अम, तो जब ऐसा होता है तो आपके हिस्से में, मेरा मतलब है हमेशा थोड़ी बहुत trolling आएगी ही।
ओ, थोड़ी नहीं, आप क्या कह रहे हैं, थोड़ी? ऐसा कोई आरोप नहीं जो मुझ पर ना लगाया हो और जो अपशब्द ना कहे गए हों, सभी चीज़ें होती हैं। पर ये उनका दिमाग है, मैं क्या कर सकता हूँ?
नहीं, पर मेरा मतलब है अभी हाल ही में मैंने किसी एक का वीडियो देखा, मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, यूट्यूब पर उसके चार करोड़ फॉलोअर्स हैं। मुझे लगता है ये शायद कैली CarryMinati, CarryMinati, यूट्यूब पर चार करोड़ फॉलोअर्स, और उसने आप पर व्यंग जैसा कुछ बनाया है हाल ही में, मुझे लगता है तीन चार हफ्ते या एक महीने पहले।
हम्म, क्या कह रहे हैं वो मेरे बारे में?
वो बस वो बस कुछ
मुझमें क्या खराबी है?
नहीं, वो बस कुछ एक तरह से आपकी नकल कर रहा था और ये काफ़ी मतलब मजाकिया लग रहा था, लेकिन
हाँ, कोई बात नहीं। मुझे भी लगता है सिर्फ एक नहीं हजारों नकलें और अनुकरण होने चाहिए, ऐसा मैं भी सोच रहा हूँ। हेलो,
पर क्या आपको नहीं लगता कि ये आपकी विश्वसनीयता पर असर डालता है, आपके संदेश को क्षति पहुंचाता है, या आपको फ़र्क ही नहीं पड़ता क्योंकि जितने ज़्यादा लोग आपके बारे में बात करेंगे आपका उतना ही प्रचार होगा?
देखिए, मैं मैंने अपने आप को ऐसे बनाया है कि कोई क्या कहता है, चाहे वो मुझे भगवान कहें या मुझे ठग कहें, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं वही रहूँगा जो मैं हूँ, वो नहीं बदलेगा। मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं जो हूँ वो लोगों की रायों से नहीं बना हूँ, अच्छी या बुरी, चाहे जो भी हूँ। मैंने अपने आप को एक अलग तरह से बनाया है।
जी।
तो मैं जो हूँ और जीवन का जो मेरा अनुभव है उसमें कुछ भी नहीं बदलेगा, चाहे पूरी दुनिया एक ही चीज़ बोले। पर हाँ, निश्चित ही अगर काम के प्रभाव की बात की जाए तो ये चीज़ों को बेवजह ही कठिन बनाता है, क्योंकि हर तरह की बकवास हर जगह मौजूद है। ये ऐसा होता है कि कई बार दरवाजे बंद हो जाते हैं, फिर आपको उन्हें तोड़ना पड़ता है।
<laughs>
इस तरह की समस्याएँ हैं। दुनिया भर में वो प्रचार करते हैं। नेगेटिव प्रचार सिर्फ एक जगह नहीं है, सारी दुनिया में। भारतीय लोगों की पहुँच दूर तक है, है ना? गजब की बात यह है कि पाकिस्तान में मुझे जबरदस्त समर्थन प्राप्त है और भारत में लगभग इतनी ही जनसंख्या में मेरे खिलाफ हैं। कोई बात नहीं, इस दुनिया में काम करने का ये एक हिस्सा है।
लेकिन इससे आपको आश्चर्य क्यों होता है?
मुझे आश्चर्य नहीं होता, क्योंकि देखिए कई सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास जिंदगी में करने के लिए कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं है। वो वो बस किसी तरह से पैसा कमाना चाहते हैं।
तो जहाँ भी ऐसा कोई मौका होगा वो पिस्सू की तरह वहाँ चिपक जाएँगे। ठीक है, ये मुझे चोट नहीं पहुंचाता, तो अगर वो ये चीज़ें देखना नहीं चाहते, वो नहीं चाहते कि मिट्टी बचाई जाए, वो नहीं चाहते कि भारत की नदियाँ फिर से बहें, अगर वो नहीं चाहते हैं, दुर्भाग्यवश ये उनकी चॉइस है। मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ें ठीक हों, मुझे यकीन है आप में से ज़्यादातर यही चाहते हैं। तो क्या सब कुछ हो जाएगा? मैं ऐसा नहीं मानता। क्या हमारे सारे लक्ष्य पूरे होंगे? नहीं। कम से कम इस पीढ़ी में अगर हम कुछ कदम उठाएँ तो उम्मीद है अगली पीढ़ी और कदम उठाएगी। इसी तरीके से हल निकल सकता है। ऐसा नहीं है कि आप ही हर चीज का हल हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। आप इसे उस दिशा में बढ़ा सकते हैं, शायद अगली पीढ़ी से और भी आगे लेकर जाए। पर अगर ये लोग ऐसा नहीं चाहते, मुझे नहीं लगता कि वो नहीं चाहते, ज़्यादातर समय उन्हें नहीं पता होता कि वो कर क्या रहे हैं। खास तौर से मुझे नहीं पता आप किसकी बात कर रहे हैं, पर, पर मुझे आश्चर्य नहीं हुआ। अगर कोई इन्फ्लुएंसर है, किसी भी तरह का इन्फ्लुएंसर, मान लीजिए आप दस लोगों पर प्रभाव डाल सकते हैं या आपके दो बच्चे हैं। देखिए आपके साथ ऐसा होता है, आप कैसे भी जी रहे हो, पर अचानक आपको एक बच्चा होता है। जैसे ही वो आपको देखता है, अगर आप सिगरेट पी रहे हैं तो आप इसे दूर रख देते हैं। अगर आप कुछ और कर रहे हैं तब भी आप ऐसा करते हैं। क्यों? क्योंकि आप अपने घर में इन्फ्लुएंसर हैं। जैसे ही आप एक नए जीवन को प्रभावित करने लगे तो आप अपनी जिंदगी किसी तरह से बदलने की कोशिश करते हैं जितनी संभव हो। तो अगर आप कितने? चार करोड़। अगर आप चार करोड़ लोगों को प्रभावित कर रहे हैं तो मुझे आशा है कि आप थोड़े और जिम्मेदार बनेंगे। हेलो, ये बहुत ज़रूरी है।